Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। एक नर नरसंहार हुआ था, जेनोसाइड, जिसको आर्मीनियन नरसंहार कहते हैं या आर्मीनियन जेनोसाइड। और ये आर्मीनियन लोग थे और आर्मीनिया और रशिया के उन इलाकों में ये लोग रहते हैं। ये पूरी कौम है। और जो ऑटोमन एम्पायर था, ऑटोमन सल्तनत थी, यानी टर्की की सल्तनत, उन्होंने बहुत सारे आर्मेनियंस को मारा, नरसंहार किया उनका, क्योंकि ऑटोमन सल्तनत से उन इलाकों को पूरा इस्लाम में लाने का प्रयास था और इसलिए वो अपनी पूरी जोर जबरदस्ती से इस्लाम को लाना चाहते थे वहां पे। और बहुत सारे आर्मीनियन जो Yeshu मसीह पे विश्वास करते थे उनको मार डाला। बताते हैं करीब वन मिलियन यानी दस लाख <clears throat> Armenian इस हमले में मारे गए और बहुत सारी स्त्री और बच्चों को इस्लाम में लाया गया। और 1915 की यह बात है, एक ऐसा ही रूसी आर्मीनियन, रशियन आर्मीनियन, वो अपनी Bible पढ़ रहा था और जब Bible पढ़ रहा था अगले क्षण उसको पता नहीं चला कि उसका सर उसके धड़ से अलग कर दिया गया। और वो Bible आज भी उस लेखक ने देखी है, जिस लेखक ने देखी है उसने ये बताया कि मैंने उस Bible को देखा, मोटी Bible थी, बड़ी थी और काफी पढ़ी हुई दिख रही थी, यानी व्यक्ति ने लगातार इसको रोज रोज इस Bible को पढ़ता था, लेकिन उसके विश्वास के कारण Yeshu मसीह पे विश्वास करता था, इसलिए उसका सर धड़ से अलग कर दिया गया। वो दिन आ रहे हैं, Bible बताती है, जिसको Bible महाक्लेश कहती है, जब Yeshu मसीह पे विश्वास करने वाले उनकी भी गर्दनें काट दी जाएगी गिलोटीन में, जहां पे सर को धड़ से अलग कर देते हैं, ऐसे बड़ी धार की ब्लेड गिरती है ऊपर से। ये प्रकाशित वाक्य में पढ़ सकते हैं।
खैर, तो लेखक ने जिसने ये लेख लिखा उसने कहा कि उस Bible पर पूरा लाल धब्बा था और लाल धब्बा अंदर पन्नों में भी पहुंच गया था और ये लाल धब्बा उस रशियन आर्मीनियन, रूसी आर्मीनियन का खून था जब वो लहूलुहान उसका शरीर हो गया, जब उसका सिर धड़ से अलग कर दिया गया। सत्तर वर्ष बाद एक बहुत बड़ा पैकेज शिपमेंट बाइबल्स का रोमानिया में पहुंचा, किसी पश्चिमी देश से। और उस समय रोमानिया में कैसेस्कू करके एक तानाशाह राज करता था, डिक्टेटर था रोमानिया का। तो कैसेस्कू के जो सैनिक थे, लेफ्टिनेंट्स थे, उन्होंने उस पूरे शिपमेंट को कॉन्फिस्केट कर दिया, अपने कब्जे में ले लिया। और उन्होंने, उनको मालूम पड़ गया था कि इसमें बाइबल्स आई है। उन्होंने ये सारे Bible के पन्ने उसको मशीन के द्वारा पूरा पाउडर की तरह बना दिया और फिर उसको मानो कि एक कागज का पल्प बना दिया जिससे और कागज बना सकते हैं। और फिर उस पल्प से उन्होंने टॉयलेट पेपर बनवाया और वही टॉयलेट पेपर उन्होंने उसी देश को बेचा, पश्चिमी देश को, जहां से बाइबल्स आई थी। इतनी तौहीन कुछ लोग Bible की करना चाहते हैं। हमारे देश में भी कई लोग Bible का बहुत विरोध करते हैं, बाइबल्स जला देते हैं, जो Bible का प्रचार करते हैं उनको मारते हैं, गंदी गालियां देते हैं, धमकियां देते हैं, है ना। लेकिन जो भी एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को Bible या प्रभु का वचन देता है, उसका उद्देश्य क्या है? उसका उद्देश्य धर्म परिवर्तन नहीं है। ये गलत लोगों को घुट्टी पिलाई गई है। ये Prabhu Yeshu की आज्ञा है कि तुम पापों की पश्चाताप का और प्रायश्चित का प्रचार पूरे जगत में करो, क्योंकि Prabhu Yeshu जानता है जो व्यक्ति पाप में मरेगा वो नरक के दंड में चला जाएगा। और Prabhu Yeshu ने जगत के लिए अपना प्राण दिया, और जो कोई विश्वास करेगा Yeshu मसीह पर वो नाश ना होगा परंतु अनंत जीवन पाएगा। इसलिए Bible का, Prabhu Yeshu का, उसके बलिदान का, उसके प्रेम का प्रचार किया जाता है।
जो उन लोगों ने किया रोमानिया में, उससे लगता है कि बड़ी तौहीन हुई, बड़ी हार सी दिखती है। लेकिन क्या वो Bible को खत्म कर पाए? या दुनिया में कोई भी बाइबल्स को खत्म कर पाया? या मसीह विश्वास को खत्म कर पाया? कभी नहीं, ना कभी हो पाएगा, क्योंकि Prabhu Yishu जीवित परमेश्वर है, है ना? आज बहुत सारी भाषाओं में बाइबल्स डिजिटल फॉर्मेट में है, ना कोई उसको जला सकता है ना फाड़ सकता है, है ना? उस फोन को कोई तोड़ सकता है, लेकिन इंटरनेट से दोबारा किसी और फोन पे वो Bible आ जाएगी। कोई तानाशाह खत्म नहीं कर सकता। Bible आज भी मौजूद है और परमेश्वर का सामर्थी वचन है, जिसको लोग पढ़ते हैं और जो विश्वास से पढ़ता है उनके जीवन बदल जाते हैं। एक और घटना है, वियतनाम की हार हुई। वियतनाम और अमेरिका की काफी सालों युद्ध चलता रहा और कहने के लिए अमेरिका को वहां से जाना पड़ा और दृष्टि से लगता था कि वियतनाम जीता, लेकिन वियतनाम का भी बहुत नुकसान हुआ। लेकिन फिर भी जब अमेरिकन्स चले गए वहां से, तो जिन जिन पर उनको शक था कि हमारे देश के जो देशद्रोह है, देशद्रोही है, उनको पकड़ पकड़ के उन्होंने जेलों में डाला। तो हियान करके एक व्यक्ति था, वियतनामीज था और वियतनाम की जेल में ही था। हियान के अंदर फर्क यह था कि जबकि वियतनाम कम्युनिस्ट था, है ना, लेनिन, मार्क्सिस्ट, ऐसी शिक्षाओं पे चलने वाला कम्युनिस्ट, हियान ऐसा नहीं था, वो Prabhu Yishu पे विश्वास करता था। कम्युनिस्ट लोग Prabhu Yishu के विश्वास से घृणा करते हैं, क्योंकि उनको ये लगता है जो भी Prabhu Yishu पे विश्वास करता है वो पश्चिमी देशों का जासूस है। ये उनकी सोच थी। तो खैर हियान को उन्होंने जेल में डाल दिया इस इल्जाम से कि तू अमेरिकन्स की मदद करता था, उनको तू सूचना पहुंचाता था, तू जासूस है।
और जो जेलर होते थे उसको बार बार रिकॉर्डेड मैसेज सुनाते थे कम्युनिज्म का, और कैसे कि लोकतंत्र सब बेकार है और मसीह विश्वास ये सब बेकार है और ये सब झूठ है। उसको फ्रेंच और वियतनामीज भाषा में रिकॉर्डेड संदेश सुनाते थे, मार्क्स के, एंजल्स के, और कई दिन तक ये चलता रहा। अब उसके माइंड में ये सब काम करने लगा। वो सोचने लगा, क्या पता ये जो मैं सुन रहा हूं ये सब सच हो, और अब तक जो मैं Yeshu मसीह पर विश्वास करता था क्या पता ये सब झूठ था। शायद परमेश्वर होता ही नहीं है जैसे कम्युनिज्म कहता है, सब कुछ हमारे हाथ की ही बात है। और हो सकता है ये पश्चिमी देशों ने मुझे धोखा दिया, मुझे गुमराह किया, मुझे ब्रेन वॉश किया, है ना। जबकि सच बात है कि पश्चिमी देश मसीह विश्वास का स्रोत नहीं है। मध्य एशिया मसीह विश्वास का स्रोत है, क्योंकि Prabhu Yishu मध्य एशिया में उसने जन्म लिया, बेथलेहम में। खैर, अब हाइम ने सोच लिया कि अब अगले दिन जब मैं उठूंगा मैं Prabhu Yishu से प्रार्थना नहीं करूंगा और दोबारा मैं अब इस विश्वास के बारे में नहीं सोचूंगा। और चांस की बात है कि उसी दिन, जिस दिन उसने सोचा कि अब से मैं करूंगा, उसी दिन उसकी ड्यूटी टॉयलेट साफ करने के लिए लगी। और अच्छा काम तो नहीं था, लेकिन शांत शांतमय जगह थी, अकेले उसको काम करना था। और जैसे वो कुछ डब्बे खाली कर रहा था तो उसको कुछ टॉयलेट पेपर दिखे, और एक टॉयलेट पेपर पे जो इस्तेमाल हुआ टॉयलेट पेपर था उसको कुछ इंग्लिश के शब्द दिखे। तो एकदम उसने उस टॉयलेट पेपर को उठाया, उसको पानी से धोया, क्योंकि वो एक कागज का पन्ना दिख रहा था, वैसा टॉयलेट पेपर नहीं था। और जब उसने उसको साफ किया, धोया, तो उस इंग्लिश को पढ़ने लगा और वहां पर लिखा था रोमी अध्याय आठ। वो एक Bible का पन्ना था। और उसने डरते कांपते कि कोई देख ना ले, वो पढ़ना शुरू किया और उसको ये वचन उसकी आंखों के सामने आए। और हम जानते हैं कि जो लोग परमेश्वर से प्रेम रखते हैं उनके लिए सब बातें मिलकर भलाई ही को उत्पन्न करती है। क्योंकि मैं निश्चय जानता हूं कि ना मृत्यु, ना जीवन, ना स्वर्गदूत, ना प्रधानताएं, ना वर्तमान, ना भविष्य, ना सामर्थ, ना ऊंचाई, ना गहराई और ना कोई और सृष्टि हमें परमेश्वर के प्रेम से जो हमारे मसीह, हमारे Prabhu Yishu मसीह में है, अलग कर सकेगी। वो कहता है मुझे पूरा निश्चय है कि परमेश्वर के प्रेम से, Prabhu Yishu के प्रेम से हमें कोई अलग नहीं कर सकता। हियान ये पढ़ते ही रोने लगा। उसने सोचा था आज से ही मैं प्रार्थना करना बंद करूंगा, लेकिन आज ही प्रभु से बात कर रहा था, है ना। उसने उसी समय परमेश्वर से क्षमा मांगी और बहुत पछताया। परमेश्वर की और योजना थी हियान के लिए। जो उसको सताते थे लोग Bible की तौहीन करने के लिए, वो Bible के पन्नों को टॉयलेट पेपर की तरह यूज करते थे। लेकिन फिर हियान ने अपने कमांडर से कहा कि मुझे यहीं पे ड्यूटी दे दो, मैं शांति से अपना काम करता रहूंगा। और उसको वहीं ड्यूटी मिली और रोज उसको Bible का एक नया पन्ना मिलता था। उसको वो धोता था और फिर उसको रात को जब सब सो जाते थे परमेश्वर का वचन वो पढ़ता था। ना? बड़ी अजीब सी कहानी है, लेकिन ये कहानी सच है। और वास्तव में Prabhu Yishu मसीह के अलावा किसी और में उद्धार नहीं है। स्वर्ग के नीचे पृथ्वी के ऊपर एक ही नाम दिया गया है, Yeshu मसीह का नाम, जिसके द्वारा मनुष्य उद्धार पा सकता है, पापों की क्षमा पा सकता है। केवल Prabhu Yishu मसीह ने मेरे और आपके लिए क्रूस पर अपना प्राण दिया, अपना पवित्र लहू बहा दिया। हमारे लिए उसने क्षमा की प्रार्थना की पिता से। पिता की ओर से जो सारा दंड था हमारे नाम का, हमारे खाते में, उसने अपने ऊपर ले लिया। और वो मृतकों में से तीसरे दिन जी उठा और आज जीवित है। और वही Bible परमेश्वर का जीवित वचन हमें बताता है उसके जीवन के बारे में, उसके मृत्यु के बारे में, और कैसे पापी उद्धार पा सकता है। एक व्यक्ति ने पूछा, जेलर ने, हे स्वामियों, हम उद्धार पाने के लिए क्या करें? परमेश्वर के दासों ने कहा, Prabhu Yishu पे विश्वास कर, तू और तेरा घराना उद्धार पाएगा। तो मन फिराए, पश्चाताप करे, Prabhu Yishu पर विश्वास करें। Prabhu Yishu आपको आशीष दे।